Hey guys, I am Rishi Sanger, Director of YouTube Rx This is HeyWaddy Q&A Season 13 जिसमें हम यहाँ पर कुछ questions को pick करके आए हैं आपके doubts को उनको हमने Instagram और YouTube दोनों से pick किया हैं पहले हम Instagram के replies को pick करते हैं उसके बाद YouTube के comments को pick करेंगे तो जल्दी से वीडियो को सुरू करते हैं और आपके doubts को clear करते हैं आपकी problems को solve करते हैं Guys, first reply हमारे पास आता है SMD Side G की तरप से जो यह बोलते हैं iPhone XR का battery backup iPhone X से बेतर है क्या तो जी हाँ guys यहाँ पर iPhone XR का जो battery backup है वो iPhone X, XS और आपके लिए यहाँ पर size से iPhone 11 Pro से भी best देखने को मिल सकता है because उसका एक सीधा सा region है कि यहाँ पर जो XR का battery backup है वो already iPhone X से ज़्यादा है उसके अलावा iPhone X में आपके पास OLED डिस्पले देखने को मिलती है iPhone XR में आपके लिए LCD डिस्पले देखने को मिलती है तो इस वज़े से iPhone XR का backup iPhone X से ज़्यादा है इसके अलावा next reply आता है हमारे पास I am Sam G की तरफ से Instagram पर ऐसे बहुत सारे पेज़े हैं और आप लोगों के बहुत सारे questions आते हैं कि Instagram पर ये पेज यहाँ पर इस तरह का product sale out कर रहा है iPhone यह इस price में यहाँ पर locked smartphone है clone smartphone है, custom smartphone है तो ठीक इसी तरह से यह बोल रहे है कि एक Instagram पर page था जहाँ पर उन्होंने किसी product के बारे में detail ली उसके आद उन्होंने WhatsApp नमबर दिया WhatsApp पर contact किया तो iPhone X 9000 में देखने को मिल रहा है तो वो मुझे से ये पूछ रहे हैं कि क्या ये deal सही है तो मैं आपको यही बोलूँ माँ प्लीज आप ऐसी चीजों से बचें ऐसा smartphone कहीं भी नहीं मिल सकता अगर मिल रहा है तो उसमें कमी जरूर होगी कोई न कोई problem जरूर होगी और आप fraud का भी सिकार हो सकते हैं तो प्लीज ऐसी चीजों से बचें मैं already पहली वाली वीडियोस में भी कर चुका हूँ इस टाइप की question तो फिर से आपको बोल देता हूँ कि एक वार आप खुछ सोच के देखिए जिस smartphone की MRP 70 to 80,000 है वो 10% price range में कैसे देखने को मिल सकता है तो ठीक उसी तरह से आप थोड़ा सा सोच के रखिए guys 50% price second end market में देखने को मिल जाएगा बट यहाँ पर 10% पर यह fraud होता है तो इस तरह के fraud में आप नहीं जाएं यहाँ पर अगर 9,000 की बात करते हैं तो iPhone 7 भी आपके लिए एक perfect मिल पाना मुस्किल होगा तो फिर X की बात ही बहुत दूर है तो मैं आपसे यह बोलूँगा कि सीधा सीधा यह fraud है और आप Instagram पर ऐसे बहुत सारे pages हैं बहुत सारे pages हैं जो आपके लिए redirect करते हैं WhatsApp पर या किसी other social media पर फिर वहाँ से आपसे payment ले ले लेते हैं और आपके पूरी detail ले ले लेते हैं इस तरह से मिल पाना पॉसिवल नहीं है तो मैं सीधा सीधा बोलूँगा इस तरह की website पर या इस तरह की platform पर आप ना जाएं तो जादा अच्छा है इसके अलावा next reply आता है मेरे पार juice 1 जी की तरफ से और सेम इसी तरह का एक और comment हमारे पास YouTube से आता है Prime U10 YT की तरफ से जो ही है बोलते है आईफोन 7 प्लस 32GB वाले विरियंट की price used market में sell buddy पर क्या होगी तो मैं आपको बता दूँ अगर आप वहाँ पर try करते हैं तो 25,000 के approach देखने को मिल जाएगा वहाँ पर इस से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है और जो 28,000 का price segment आ रहा है उसमें आपके लिए sealed pack non active set देखने को मिल जाएंगे जो कि आपके लिए 28,800 के approach की price में आएंगे आप एक बार उनको call भी कर सकते हो और पूछ सकते हो इसके अलावा अगर वहाँ पर वो reply नहीं देते हैं तो आप WhatsApp पर message कर सकते हैं नहीं तो उनकी website से आप smartphone को buy कर सकते हैं तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं iPhone 7 Plus लगवग आपके लिए 25,000 के approach में देखने को मिल जाएगा अगर वहाँ पर कोई used smartphone एविलेवल हो तो इसके अलावा नेक्ट कमेंट आता है ब्रोटीन भुवाल जी की तरफ से जो यह बोलते हैं यह एक बीकॉम स्टुजेंट है हो इनके लिए 45,000 का budget है और यह लेना चाह रहे है या एक laptop या iPad Air तो यह यहाँ पर पूछ रहे हैं कि कौन सी चीज़ ज़्यादा बेटर रहेगी इनके लिए बीकॉम के परपस से तो मैं आपको यह ही बोलना चाह रहा हूँ iPad Air एक बैटर डिवाइस है बट अगर आप laptop के लिए भी जा सकते हो तो आप आराम से 45,000 के एप रोक्स में एक बड़ी आसा laptop ले सकते हो जैसा कि मैंने भी आसस का वीवोग 14 की अन्वाकसिंग कर रही थी जो की एक बैटर डिवाइस लगा मेरे लिए 8GB RAM के साथ आता है 512GB के SSD आती है Core i5 processor है 8th generation का इसके साथ सत आप उसके लिए भी जा सकते हो जिसमें यहाँ पर अगर आप iPad Air के लिए जाते हैं तो वहाँ पर कुछ ऐसी boundation होती है जो आप उनको use नहीं कर सकते है किसी में आप cellular मिलता है तो आप वहाँ पर SIM करेंट कर सकते हो otherwise GPS वाले में आप SIM को भी मिस करेंगे और अपने कामों को उतने अच्छे से नहीं कर पाएंगे तो मैं आप से यही बोलूँगा अगर आप laptop ले सकते हैं तो आप आराम से 45,000 के approx में एक laptop के लिए जाएं जिस पे आपके लिए उससे better performance और high level की performance मिलेगी because iPad is a tablet और laptop आपके लिए machine heavy machines में भी आ सकता है जो आपका काम और सरल बना सकता है और आपके लिए आगे भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा इसके लाए नेक्ट कमेंट आता है गाईस हमारे पस मैंक बंसल जी की तरफ से जो यह बोलते है iPhone XR का कैमरा या iPhone 7 Plus का कैमरा कौन से का कैमरा ज़्यादा अच्छा है क्योंकि वो इस पे बोल ले हैं कि iPhone 7 Plus में आपके लिए डूल कैमरा देखने को मिलते हैं और iPhone XR में आपके लिए सिंगल कैमरा देखने को मिलता है तो काईस यहाँ पर आप सिंगल कैमरा की विजए से यह ना समझें कि iPhone XR का कैमरा काम है इनफर्ट मैं अगर आपसे बात करता हूँ iPhone X से compare करते हैं तो iPhone XR का camera उससे भी ज़्यादा better है कुछ modes पर जिस तरह से अगर normal photography की बात करते हैं तो जो iPhone XR का camera वो बहुत better है यहाँ पे आप miss करेंगे तो जो portrait effect है वो objects के लिए miss करेंगे जो human body है उनका अगर आप portrait short लेते हो तो वो बहुत better देखने को मिलेगा और same इसी तरह से आप iPhone 7 Plus में object की portrait mode को miss करेंगे इसके अलावा जो camera quality है वो iPhone 7 Plus से बहुत बहुत ज़्यादा better है तो अगर आपके लिए portrait mode अकेला ही बहुत ज़्यादा important हो तो आप 7 Plus के लिए जा सकते है अधरवाइस iPhone XR का camera उससे बहुत ज़्यादा अच्छा है इसके अलावा नेक्ट कमेंट आता है काईस हमारे पास रहमस से एक जी की तरफ से जो यह है बोलते है iPhone 7 Plus बेटर है iPhone 8 तो फिर मैं आपसे वही बात करता हूँ जिस तरह से iPhone 6S Plus और 7 के बीच में डाउट है ठीक इसी तरह से यह वाला डाउट है क्योंकि iPhone 7 Plus बस सारे मामलों में iPhone 8 से अच्छा है अगर बात करते हैं hardware की तो hardware में आपके लिए 1GV की RAM ज़्यादा देखने को मिलती है बट otherwise Apple का A11 chipset आता है 8 में तो वहाँ पर better है बट अगर overall बात करता हूँ तो iPhone 7 Plus आपके लिए battery wake-up better देगा जो आपका camera quality है वो style iPhone 8 से better हो सकती है portrait effect के मामले में तो इस वज़े से iPhone 7 Plus better हो सकता है और अगर आप latest chipset की बात करते हैं आपके लिए wireless charging में इंपोर्टेंट चीज़े डिजाइन बहुत इंपोर्टेंट चीज़े तो आप iPhone 8 के लिए जा सकती है यह दोना डिफरेंस है यहाँ पर normal सा डिफरेंस है यहाँ पर confusion बहुत ज़्यादा है हर इंसान यही सोचता है कि 7 7 Plus जाएं है 8 के लिए जाएं बट यहाँ पर अगर बैटरी ज्यादा है इंपोर्टेंट है कैमरा ज्यादा है 7 Plus के लिए जा सकते हो अगर डिजाइन और wireless charging बगेरा ज्यादा है तो आप iPhone 8 के लिए जा सकते है यह छोटा सा doubt है सभी के मन में इसको clear करने की एक detailed video की भी पूर मतलब क्या है तो यहाँ पर जो भी sell buddy की warranty मिलती है वो यहाँ पर 12 मन्त की vendor warranty मिलती है जहाँ पर Apple India warranty होती है तो वो अलग से mention करते है Apple India warranty और अगर इन warranty लिखा है तो इसका सीधा सा मतलब यह है कि यह 12 मन्त की vendor warranty है यह वही warranty है जो अगर कभी आपका smartphone डेमेज होता है तो वो इ इसके साथ साथ जो insurance मिलता है उसमें आपके लिए 50% cost खुद देना पड़ेगा अगर कभी कुछ damage आता है और 50% आपके लिए जो insurance है उससे claim हो जाएगा इसके अलावे next comment आता है गाईस हमारे पर शाहबुद्दीन खिल जी की तरफ से जो यह बोलते है कि iPhone XR का price drop आपके लि वाली है Amazon Flipkart पर तो उसमें क्या price आ सकती है जो March में अभी DNA products से start होने वाला है तो उसके बाद क्या price देखने को मिलेगी तो मैं आपको बता दूँ कि Amazon Flipkart की sale आने के chances हैं जो कि हर साल आती है Carnival sale आपके लिए Amazon की देखने को मिल जाएगी 25th December के करीब जो कि Christmas sale भी बोल सकते ह इन दौना sale में आपके लिए size से iPhone XR Amazon पर सस्ता देखने को मिल जाए विकॉस अभी जो जो sale आई है हम पुरानी बात करते हैं तो बहाँ पर iPhone XR की price drop यहाँ पर 40,000 के आप्रोक्स देखने को मिला था तो ठीक उसी तरह से उसी के basis पर मैं आपसे बोलता हूँ कि आप्रोक्स 40 1000 के आप्रोक्स तो आज आएगा आराम से smartphone और अगर बात करते हैं March के production के बाद तो आपके लिए iPhone XR की price size से 35 से 40,000 के आप्रोक्स में देखने को मिल जाएगी जो एक better price segment होगा और अगर आप iPhone XR buy करना चा रहे हैं तो आप March का bet करें या ना करें बट अभी जो Christmas sale है उसका ज iPhones को buy कर सकते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ आज आप iPhone 6S, 6S Plus, iPhone SE, 7, 7 Plus और जो भी उपर के model हैं वो सारे आज आप second end market हैं buy कर सकते हो और अगर 6S के पहले बात करते हैं तो आप iPhone 5, 5S और 6 को भूल जाएं बिकॉज उसकी performance आपके लिए 2020 में better देखने को नहीं मिलेगी 2019 2019 के साथ से भी वो better device नहीं थे अगर आपको smartphone लेना है और दो साल चलाना है तो फिर आप 7 Series से start कर सकते हो एक साल चलाना है तो 6S और 6S Plus और SE के लिए भी जा सकते हैं ये list यह आपर आती है तो आप इन में से कोई भी smartphone second end market में buy कर सकते हैं 6S की बात करते हैं तो second end market में आपके 12 to 15,000 के approach price देखने को मिल जाएगी ये थे कुछ comments और ये थे कुछ reply जो कि मैंने इस video है पिक करें कल Instagram पर story डाल पाना थोड़ा सा late हो गया था और एक बार मैंने upload करी तो वहाँ पर कोई issue आ गया था कि वो सबको show नहीं हो रही थी तो फिर वो रात को मैंने upload करी तो वहाँ पर comments भी आप लोगों को बहुत कम आ पाए तो इस वज़े से यहाँ पर pick नहीं कर पाया बट आसा करते हैं कि next जो comment session रहेगा वाँ पर Instagram से भी हम बहुत सारे questions को pick करेंगे आपको वीडियो अच्छी लेगी तो please इसको like करें फॉलो कर ले हम Instagram पर जहाँ पर अगर आपका इसी नई वीडियो में